दूनिया भर में कोरोना बीमारी का कहर छाया हुआ है वहीं देश भर में कोरोना के कई मरीज सामने आ रहे हैं गुजरात राज्य में प्रसासन अलर्ट और सेवा भावी संस्ताओं के चलते कोरोना कंट्रोल में है वहीं लोगडाउन और करफ्यू के चलते कई जगों में गरीब और मजदूर लोगों को खाने पीने तक तकलिफ सेंड करनी पड़ रही है और गुजरा करने में हालंकी का सामना करना पड़ रहा है वहीं गुजरात के एमदाबा सेर में कोरोना के कई मामले सामने आ रहे हैं जिसके चलते हैं यहाँ पर लोकडाउन और कर्फी के साथ कड़ा पुलिस जापता लगा दिया गया है इस बंद के चलते मजदूर और गरीब लोगों को काफी हलंकी का सामना करना पड़ रहा है और दाना पानी के लाले पड़ गए हैं वहीं पिछले दस दिनों से साबर मती सुभास नगर में रहने वाले मैजबाई ठाकूर की और से दोनों वक्त 500 लोगों का खाने का बंदोबस्त किया जा रहा है और जरुतमंदों तक खाना पहुँचाया जा रहा है मैजबाई ठाकूर और उनकी तीम द्वारा ये काफी सरानी है और प्रसंसनी कारे किया जा रहा है ऐसी कठीन स्तिती में और मुश्किल हालातों में ये एक बहतरीन सेवा भावी कारे का उधारन है जाहिरे कि इस कोरोना की महामारी के चलते गरीब मजदूर लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में सेवा भावी संस्ताओं का ये कारे काफी प्रसंस नहीं है साबर मती से ब्यूरो चीफ गिरिस कुमार भधोरिया की खास रिपोर्ट हमारी यूट्यूब चैनल CN CCTV News को सब्सक्राइब करें और दबाएं बेल आइकन ताकि हमारी खबरें सबसे पहले पहुचें आप तक